साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। हाजिर हूँ मैं आप सभी के लिए एक नई साखी लेकर। तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, आज नीलेश की माँ बेटे के घर पर आने वाली थी। नीलेश की पत्नी रसोई में थी। नीलेश ने अपनी पत्नी सरला से कहा कि आज माँ घर पर आ रही है और मैं माँ को लेने जा रहा हूँ। इतना सुनते ही नीलेश की पत्नी सरला ने बड़े ही गुस्से में जवाब दिया, ले आइए माँ को, मैंने कब मना किया है, आपकी माँ है, लाइए या मत लाइए। ये सुनकर नीलेश ने कहा कि सरला, क्या मेरी माँ तुम्हारी कुछ नहीं लगती? और हाँ देखो सरला, मेरी माँ जब पिछली बार यहाँ आई थी तो आंखों में आंसू लेकर गई थी, उनके मन में कड़वी यादें थी और आज पूरे पाँच सालों के बाद मेरी माँ कुछ दिनों के लिए मेरे पास रहने आ रही है। मैं चाहता हूँ कि हम सभी हंसी खुशी रहें, पिछली बार जैसा दुख मेरी माँ को मत देना। इस बात पर सरला ने बहुत ही गुस्से में कहा, आपको क्या लगता है गलती मेरी थी? आपको अपनी माँ की गलती क्यों नज़र आएगी? आपको अपनी माँ से अच्छा क्या इस दुनिया में कोई दूसरा इंसान लगता है? सारी कमियां तो मुझ में ही हैं। आप और आपका परिवार हमेशा ही सही होता है, सारी कमियां तो मुझ में ही हैं और मैं इस दुनिया की सबसे बेकार बहू और बेकार पत्नी हूँ। तब नीलेश ने कहा, सरला बेकार की बातें मत करो, मैं केवल ये कह रहा हूँ जितने दिन भी माँ यहाँ रहे सभी लोग उनसे प्यार से बातें करें, उनके पास बैठें, मेरी माँ को समय दें। सरला ने कहा, ठीक है, मैं घर के सारे काम छोड़कर चौबीस घंटे आपकी माँ के पास बैठ जाऊंगी ताकि आपकी माँ को कोई शिकायत ना हो। नीलेश ने गुस्से में कहा, सरला जो मैं समझाना चाह रहा हूँ तुम समझना ही नहीं चाहती। सरला ने कहा, मैं सब समझ रही हूँ, आप जो मुझे समझाना चाहते हैं। पिछली बार भी आपने सारा ज्ञान मुझे ही दिया था, अपनी माँ को कुछ भी नहीं कहा। आपको हमारी परवाह ही कब है, आपको तो केवल अपने परिवार के लोग ही चाहिए। नीलेश गुस्से में कहने लगा, सरला ये सब मैं किसके लिए कर रहा हूँ? मेरी एक ही बहन है और मेरी बहन से मिले हुए भी मुझे चार चार साल हो जाते हैं। मेरे पिता की मृत्यु के बाद मेरी माँ गांव में अकेली रह गई, लेकिन मैं मेरी माँ को यहाँ नहीं ला सका ताकि तुम लोगों के जीवन में कोई परेशानी ना हो। तुम कहती हो मुझे मेरे परिवार वाले चाहिए। अरे मैं जिस भाई का हाथ थामकर इस नए शहर में आया था, जिसने सब सिखाकर मुझे काबिल बनाया और उन्हीं की वजह से मैं तुम लोगों का भरण पोषण कर रहा हूँ। मैं मेरे परिवार का खर्चा उठा रहा हूँ।
मेरे उस भाई की मृत्यु के बाद उसके बच्चों को मैंने एक रुपए का सहारा भी नहीं दिया और तुम कहती हो मुझे मेरा परिवार चाहिए। मेरी माँ के साथ तुम लोग कैसा व्यवहार करते हो क्या मुझे नहीं पता। इस बार सरला बहुत गुस्से में बोली कि हाँ हाँ बोलिए, मैं भी तो सुनूं कि हम आपकी माँ के साथ कैसा व्यवहार करते हैं। आज तो नीलेश भी अपने मन की सारी बातें सरला के आगे कह देना चाहता था। नीलेश ने कहा, तुम मेरी माँ के साथ अछूतों जैसा व्यवहार करती हो, मेरे बच्चों को माँ के पास जाने नहीं देती और मेरी माँ को यहाँ आकर अपने लिए दो रोटियाँ भी खुद ही बनानी पड़ती है। मेरी माँ इस उम्र में अपना खाना खुद बनाती है तो धिक्कार है ऐसी औलाद होने पर। और हाँ, एक बात सुनो, बचपन में मुझे रात में उठकर रोटी खाने की आदत थी, पर ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि अगर मैं रात में उठा हूँ और मुझे खाने को रोटी नहीं मिली। मेरी माँ मुझे अच्छे से जानती थी और मेरे लिए हमेशा दो रोटी बचा कर रखती थी ताकि रात को मैं वो रोटी खा सकूं। और यहाँ सब कुछ होने के बावजूद भी मेरी माँ को कई बार भूखा सोना पड़ता है। कई बार तबीयत खराब होने की वजह से मेरी माँ अपने लिए खाना नहीं बना पाती तो तुम मेरी माँ को खाना तक नहीं देती। तब सरला ने कहा, मैंने आपकी माँ को कभी भी रोटी बनाने के लिए नहीं कहा, वो तो खुद ही अपना खाना अलग बनाती हैं, तो इसमें मेरी गलती क्या है। नीलेश ने कहा, इसमें तुम लोगों का कोई दोष नहीं, बल्कि मैं ही अपनी माँ का लायक बेटा नहीं बन पाया। आज जो हमारे पास ये घर है, ये गाड़ियाँ हैं और जिस संपत्ति की तुम मालकिन बनकर बैठी हो, ये मेरी माँ के आशीर्वाद से है। मेरी माँ के यहाँ आते ही तुम्हारी बीमारियाँ शुरू हो जाती हैं। मैं चुप केवल इसीलिए रहता हूँ कि मेरे घर का माहौल खराब ना हो, क्योंकि अगर हमारे बीच में लड़ाई झगड़ा होगा तो मेरी माँ को बहुत दुख होगा और मेरी माँ मेरे पास आना ही छोड़ देंगी। और शायद यही कारण था कि पिछले पाँच सालों से मेरी माँ मेरे पास रहने के लिए नहीं आई। नीलेश ने सरला से कहा, आज मैं तुम्हें पहली और आखिरी बार बता रहा हूँ कि अगर इस बार मेरी माँ को यहाँ कोई भी परेशानी हुई तो तुम ऐसा नीलेश देखोगी जिसको तुमने आज तक नहीं देखा होगा। आज नीलेश भी अपने मन में दबी हुई टीस पूरी तरह से कह देना चाहता था और अपने पति नीलेश का ऐसा रूप देखकर सरला भी चुप हो गई। साध संगत जी, नीलेश की माँ वहीं दरवाजे के पास खड़ी हुई पहली बार अपने बेटे नीलेश को अपने लिए इस तरह से बातें करते हुए सुन रही थी। नीलेश की माँ की आंखों में आंसुओं का समुंदर उमड़ पड़ा था। नीलेश की माँ ने खुद को संभालते हुए दरवाज़ा खटखटाया तो देखा कि पूरे घर में अजीब सा सन्नाटा पसरा हुआ है और नीलेश ने अपनी समझदारी से अब घर में सब कुछ बदल कर रख दिया था। आज नीलेश की माँ को पहली बार लग रहा था कि वो अपने बेटे के घर पर आई हैं। साध संगत जी, एक वृद्ध माता रात को ग्यारह बजे अपनी रसोई में बर्तन साफ कर रही थी। उनके घर में दो बहुएं थीं जो कि बर्तनों की आवाज़ से परेशान होकर अपने पतियों को सास को उल्लाहना देने के लिए कहती हैं। वो कहती हैं, अपनी माँ को मना करो, इतनी रात को बर्तन धोने से हमारी नींद खराब हो जाती है। सुबह चार बजे उठकर रसोई में चली जाती हैं और फिर सुबह पाँच बजे से पूजा पाठ करके हमें ना सुबह सोने देती है ना रात को। जाओ, सोच क्या रहे हो, जाकर अपनी माँ को मना करो। अब बड़ा बेटा खड़ा होता है और रसोई की तरफ जाता है। रास्ते में छोटे भाई के कमरे से भी वो ही बातें सुनाई पड़ती हैं जो उसके कमरे में हो रही थी। वो छोटे भाई के कमरे को खटखटा देता है। छोटा भाई बाहर आ जाता है। दोनों भाई रसोई में जाते हैं और माँ को बर्तन साफ करने में मदद करने लगते हैं। माँ मना करती है पर बेटे नहीं मानते। बर्तन साफ हो जाने के बाद दोनों भाई माँ को बड़े ही प्यार से उनके कमरे में ले जाते हैं और वो देखते हैं कि उनके पिताजी भी जागे हुए थे। दोनों भाई माँ को बिस्तर पर बैठा कर कहते हैं कि माँ, सुबह हम लोगों को भी जल्दी उठा देना, हमें भी पूजा करनी है और पिताजी के साथ हम योगा भी करेंगे। माँ बोली, ठीक है बच्चों। दोनों बेटे सुबह जल्दी उठने लगे और अब तो दोनों बेटे ही रात को नौ बजे ही बर्तन मांजने लगते। तो उनकी पत्नियां कहती कि माता जी रसोई में बर्तन मांजती हैं, आप बर्तन साफ क्यों कर रहे हो? तो बेटे बोले, हम लोगों की शादी करने के पीछे एक कारण ये भी था कि हमारी माँ को मदद मिल जाएगी, पर तुम लोग ये काम नहीं कर रही, कोई बात नहीं, हम अपनी माँ की मदद कर देते हैं, हमारी तो माँ है, इसमें क्या बुराई है। अब इस घटना के तीन दिनों के बाद ही पूरे घर में बदलाव आ गया और अब दोनों बहुएं रात को जल्दी बर्तन इसीलिए साफ करने लगी कि नहीं तो उनके पति बर्तन साफ करने लग जाएंगे। साथ ही साथ सुबह वो भी पतियों के साथ ही उठने लगी और पूजा पाठ में भी शामिल होने लगी। कुछ ही दिनों में घर का वातावरण पूरा बदल गया और दोनों बहुएं सास ससुर को सम्मान देने लगी। साध संगत जी, माँ का सम्मान तब कम नहीं होता जब बहुएं उनका सम्मान नहीं करती। माँ का सम्मान तो तब कम होता है जब बेटे माँ का सम्मान नहीं करते या माँ के काम में उनका सहयोग ना करें। आपको आज की ये साखी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी एक नई साखी के साथ। साथ संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.